So hello everyone, once again welcome to channel IELTS hacks. तो गाइस आज मैंने वीडियो बनानी नहीं थी रीडिंग के ऊपर, लिस्ट ऑफ हेडिंग्स पर। आप लोगों के इतने सारे कमेंट्स आ रहे थे कि सर लिस्ट ऑफ हेडिंग्स पे बनाओ, लिस्ट ऑफ हेडिंग कैसे सॉल्व करें, I feel difficulty in list of headings. तो आप लोग इतना पूछ रहे थे तो मैंने सोचा क्यों ना आपके लिए एक कंप्लीट वीडियो बनाई जाए और आपको विद एग्जाम्पल सॉल्व करके दिखाया जाए कि आपको कैसे लिस्ट ऑफ हेडिंग्स को सॉल्व करना है। और हाँ गाइस, मैं गारंटी देता हूँ अगर आपने ये वीडियो पूरी देख ली, जितनी भी 9 to 10 minutes की, अगर आपने ये वीडियो आपने पूरी देख ली ना, तो मैं गारंटी देता हूँ आपके आज के बाद कभी लिस्ट ऑफ हेडिंग्स पर प्रॉब्लम नहीं आएगी गाइस। और ये मेरे पास IELTS 13 की एकेडमिक बुक है कैम्ब्रिज की, इसके अकॉर्डिंग मैं आपको सॉल्व करके भी बताऊंगा विद एग्जाम्पल। तो चलो without wasting time let's get started. तो गाइस अब मैं सोच रहा हूँ कि जो IELTS की रीडिंग है उस पर एक कंप्लीट सीरीज़ बताऊँ, क्योंकि जो रीडिंग है गाइस वो मुश्किल नहीं है, पर रीडिंग के जैसे आपको ब्लैंक्स, जब आप ब्लैंक सॉल्व करते हो आपको ब्लैंक्स ईजी लगते होंगे, क्योंकि मोस्ट ऑफ the time आप यही चाहते हो कि हमें रीडिंग में ज़्यादातर ब्लैंक्स आए क्योंकि वो सबके लिए ईजी है। बट आपको किस में प्रॉब्लम आती है, list of headings, true false, not given, list of researchers, तो आपको ऐसे ज़्यादा प्रॉब्लम आती होगी। तो मैंने सोचा आपको ऐसे जैसे #1 हम लिस्ट ऑफ हेडिंग सॉल्व करेंगे, ऐसे हम कंप्लीट सीरीज़ बनाएंगे जिसमें हम हर एक चीज़ को रीडिंग की सॉल्व कर देंगे। आपके फिर रीडिंग में देखना यूँ बैंड आएंगे, मतलब ईजिली आपके बैंड बहुत ज़्यादा अच्छे आ पाएंगे गाइस। तो उसके लिए बस आप चैनल को सब्सक्राइब रखना और वीडियो को लाइक कर देना ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊँ और आपके लिए और अच्छी अच्छी वीडियोस लेकर आऊँ। तो ये वीडियो गाइस अगर आपने पूरी देख ली ना तो मैं आपको गारंटी देता हूँ आपको लिस्ट ऑफ हेडिंग के और कोई वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। इवन ये जो आज मैं चीज़ बताने वाला हूँ ये आपके इंस्टीट्यूट वाले भी नहीं बताते गाइस, पर आपको यही चैनल पर मिलेगी। तो आपको क्या करना है गाइस, जब भी आप लिस्ट ऑफ हेडिंग सॉल्व कर रहे हो ना, आपको मैं एक दो टेक्निक्स बताऊंगा और एक मेरे साथ बुक भी है, मैं बुक के साथ एग्जांपल के साथ आपको बताऊंगा कि आपको कैसे सॉल्व करनी है। तो सबसे पहले गाइस आपको किसी क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना गाइस। वो मैं क्यों बता रहा हूँ वो भी मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि गाइस रीडिंग में आपका टाइम बहुत इंपॉर्टेंट है। आपके पास 40 क्वेश्चन है और बस 60 मिनट्स है, अप्रॉक्सीमेटली आपको 1 and 15 seconds, मतलब 1 मिनट 15 सेकेंड एक क्वेश्चन पे स्पेंड करने हैं। तो आप उसे क्यों वेस्ट करो गाइस। और हाँ गाइस एक और चीज़ बता दूं, एक ये सीक्रेट है, मतलब जो क्वेश्चन पे आप ज़्यादा अटके रहोगे ना, जो क्वेश्चन आपको नहीं मिल रहा उसको छोड़ दो। अगर आप उसके पे ही अटके रहोगे ना, वो क्यों नहीं हो रहा उसका आंसर ढूंढने की कोशिश करोगे तो वो आपका हमेशा गलत होगा, ये मैं गारंटी देता हूँ गाइस। क्योंकि क्या होता है जब आप एक ही क्वेश्चन पर टिक जाते हो ना, कुछ क्वेश्चन रीडिंग में ऐसे होते हैं जो बहुत ही ज़्यादा ट्रिकी होते हैं, हाई लेवल के, वो कभी कभी तुक्का लग जाए तो सही होते हैं वरना नहीं होते। तो आपको किसी क्वेश्चन पर बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगाना, नहीं मिल रहा रहने तो छोड़ दो। तो आपको जैसे मतलब लिस्ट ऑफ हेडिंग के 5 क्वेश्चन है, आपने पहला पैसेज पढ़ा पहले, most of the time student को ये भी होता है कि पहले पैसेज पढ़े कि पहले हेडिंग सॉल्व करें। तो पहले आप पैसेज पढ़ो, क्योंकि हेडिंग जब आप पढ़ोगे ना आप कंफ्यूज हो जाओगे, आप पैसेज में आपको कुछ समझ नहीं आ पाएगा गाइस। तो आपको क्या करना है, पहले आपको पढ़नी है हेडिंग्स, मतलब हेडिंग पहले आपको पढ़ना है पैसेज, उसके बाद आपको पढ़नी है हेडिंग्स।
और आपको जैसे 5 क्वेश्चन है, 5 में से आपको आपने पहला पैसे पढ़ा, पहला नहीं मिला, ऐसे करते करते आपको कितने नहीं मिलेंगे गाइस, 5 में से कम से कम 3 तो आपको ईजिली मिल ही जाएंगे ना। तो बस आपको यही पहला फॉर्मूला आपको ये लाना कि किसी क्वेश्चन पे ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करना। आपको एक मिनट मिला, आप इससे भी पहले ही कर लो, फटाफट पैसे रीड किया और चेक किया कौन सी हेडिंग मैच कर रही है, अगर नहीं हुई तो उसे छोड़ दिया। ऐसे आपको बाद में ईजिली मिल जाएगी हेडिंग। और जो गाइस हमारी सेकंड ट्रिक है, और जो सेकंड ट्रिक है गाइस वो ये है कि जब आप पैसेज पढ़ रहे हो ना, ये मैंने पहले भी अपनी लाइव स्ट्रीम में बताया, पर आपको एक बार फिर से बता दूँ, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है। जब आप पैसेज को रीड कर रहे हो ना, चलो आपको एग्जांपल के साथ बता देता हूँ। जैसे ये हमारे पास बुक है और ये हमारे छोटा वाला पैसेज को ले लेते हैं, हाँ ये लास्ट वाला पैसेज जैसे। और जब आप पैसेज को सॉल्व कर रहे हो ना गाइस, तो आपको जैसे जैसे पैसेज पढ़ना है ना, साथ में यहाँ पर उसकी समरी लिख लेनी है गाइस, क्योंकि समरी लिखना गाइस मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जब आप इसे पढ़ते जा रहे हो, जो जो चीज़ आपको न्यू मिल रही है वो आपने यहाँ पर लिख लिया, उसके बाद आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, इसको आपने हेडिंग्स के साथ मैच करना है। अगर आपका कोई क्वेश्चन स्किप भी हो गया ना, तो आप लास्ट में यहाँ पर समरी देखकर देख सकते हो आप कि उसकी क्या हेडिंग्स हो सकती है। मोस्ट ऑफ the time आपकी गाइस 9 बैंड का फॉर्मूला अगर आप समरी यूज़ करते हो, मोस्ट ऑफ the student ऐसे यूज़ करते हैं। मैंने खुद अपने एग्जाम में ऐसे ही यूज़ किया था गाइस। और हाँ गाइस, आपको ये भी डाउट होगा कि जो आपको रियल एग्जाम में शीट मिलेगी आप उसके ऊपर लिख सकते हो कि नहीं लिख सकते, तो मैं आपको बता दूं, वो कहते हैं कि आप नहीं लिख सकते कुछ भी रीडिंग और लिसनिंग की शीट पर, पर आप लिसनिंग पर तो लिख सकते हो, पर रीडिंग की शीट पर वो कहते हैं नहीं लिख सकते, पर आप ज़रूर लिख सकते हो गाइस। ये भी बहुत लोगों का डाउट होता है, पर आपको जो रीडिंग की शीट मिले आप उस पर माड़ा मोटा थोड़ा बहुत लिख सकते हो, उसके लिए कोई ऐसा नहीं मिटाने की ज़रूरत भी नहीं है, वैसे लिखा रहने तो कुछ नहीं होता, इतना नहीं कोई देखते। और गाइस आपको एक और सीक्रेट टिप बता दूं, जब आप एग्ज़ाम में जाओगे ना, तब जब एग्ज़ाम में रीडिंग सॉल्व करने लगोगे, रीडिंग की शीट्स पहले आपको 10 मिनट्स पहले मिल जाती हैं, सबको डिस्ट्रीब्यूट होती है हॉल में पूरे। जब आपको शीट मिल जाएगी ना, आप वो कहेंगे कि नहीं खोलनी, पर आप पहले ही खोल के पढ़ना शुरू कर देना गाइस। ये है क्या, मतलब इसको गलत वे में मत लेना, कोई कमेंट मत करना कि ये इलीगल है, पर आप इतना थोड़ा बहुत कर सकते हो, क्योंकि गाइस इतना बड़ा हॉल होता है, 3-4 एग्जामिनर होते हैं, उनका इतना ध्यान नहीं जाता। ऐसी मैं आपको और टिप्स बताऊंगा लिसनिंग वगैरह की, उसके लिए सब्सक्राइब रहना बस। तो आपको क्या करना है, जैसे हम सॉल्व कर रहे हैं, हमारे पास ये 8 हेडिंग्स है और क्वेश्चन है हमारे पास 3 3 6, मतलब 6 क्वेश्चन है और 8 हेडिंग है। तो सबसे पहले आपको हेडिंग्स बिल्कुल नहीं पढ़नी, इसको छोड़ो, सीधा आपने आए ना पैसेज में। ये आपको दिख रहा होगा या नहीं दिख रहा होगा, ये एफ वाला पैसेज, आप क्या करना, क्वालिटी को हाई कर लेना, फिर आपको दिख जाएगा। आपको क्या करना है, जैसे मैं पैसेज पढ़ना शुरू करता हूँ, जैसे साइकोलॉजिकल That our over connected lifestyle might even lifestyle might, इसमें जैसे पहला कीवर्ड है, कीवर्ड्स भी आपको मार्क करने हैं गाइस। जैसे पहला लाइफस्टाइल के बारे में बात हो रही है तो आपने समरी में इसको जब मार्क कर लो, यहाँ पर आप समरी में लिख लो लाइफस्टाइल, ठीक है। उसके बाद might even be a new source, यहाँ पे न्यू वर्ड, ऐसे के वर्ड्स गाइस जो होते हैं न्यू ओल्ड, ऐसे के मतलब बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड्स होते हैं, ये वर्ड्स ऐसे के वर्ड्स आप बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, इस पर आप ज़्यादा फोकस करना। और चलो आगे चलते हैं। In modern human society there is a lot of over stimulating but एक आपको इसको कर लेना, still a lots of problem finding meaning she says, so instead of seeking yet more mental stimulation perhaps we should leave our phone alone and use boredom. We should, guys यहाँ पे शुड लिखा है, इसका मतलब ये हमें कोई सुजेशन दे रहे हैं। ऐसे कि गाइस आपको समरी में जरूर लिखना है should would, ऐसे की चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं, आपको ज़्यादा इन पर फोकस करना है क्योंकि यही पूरी गेम पलटा देते हैं। लीव। और हाँ गाइस आपके लिए एक बोनस भी है। बोनस आपके लिए ये है कि डिस्क्रिप्शन में मैं रीडिंग की बुक का PDF दे दूंगा, वो कंप्लीट बुकलेट है रीडिंग की, आप वहाँ पर जाके भी सॉल्व कर सकते हो अगर आपके पास कोई रीडिंग नहीं है तो। पूरा PDF है, वो जो एक्सपेक्टेड है, जो मतलब एग्जाम में आ सकते हैं और ज़्यादा रिपीटेड होते हैं वो है, आप वहाँ पर जाके चेक कर सकते हो। तो we should leave our phones alone and use boredom to motivate us to encourage with the world in a more meaningful way. तो हमारा पहला कीवर्ड था न्यू सोर्स ऑफ बोर्डम, और उसके बाद लाइफस्टाइल, ये मोटिवेशन और शुड मतलब कोई सुजेशन है। तो ये चीज़ें हम पहली हेडिंग से मतलब लास्ट से शुरू होते हैं। चलो आइडेंटिफाइंग दोष, यहाँ पर कोई बात नहीं हो रही, हमने क्या कीवर्ड मार्क करी है दोष की, मतलब कोई पीपल या ग्रुप ऑफ पीपल की कोई बात नहीं हो रही, तो हमें इसे लगाना cross. Age groups most affected by boredom, कोई एज ग्रुप की बात नहीं हो रही, इसे भी हटा दो। क्रिएटिंग अ सिस्टम, वहाँ पे कोई सिस्टम की बात नहीं, वहाँ पे न्यू अप्रोच और सुजेशन की बात हो रही तो ये भी नहीं है। अब potential danger arising from boredom, danger की भी कोई बात नहीं हुई। प्रॉब्लम्स विद the scientific बात ही नहीं हो रही गाइस, ये भी नहीं है। और अ न्यू एक्सप्लेन, न्यू गाइस, हाँ न्यू देखा मैच कर रही है, न्यू एक्सप्लेनेशन है, न्यू क्योर ऑफ बोर्डम। अब गाइस आपको जैसे ये हमें लग रहा है तो इसके आपको सारे कीवर्ड्स मैच करने हैं, सारे कीवर्ड्स इसमें सारे के सारे आपको मैच करने चाहिए। ये न्यू क्यू था और न्यू एक्सप्लेनेशन, न्यू एक्सप्लेनेशन ये है कि should leave us phone और मोटिवेट्स है, ये गाइस न्यू एक्सप्लेनेशन है और यही है गाइस इसका आंसर। बाकी दो जैसे what teachers can do, अगर आपको ये नहीं मिला कोई बात नहीं, जैसे what teachers can do to prevent boredom, teachers की भी बात नहीं हो रही, the productive outcome ये भी नहीं है, तो आंसर इसका है थर्ड। तो अब इसका आंसर पीछे भी चेक कर लेते हैं गाइस। तो ये रहा टेस्ट 1 और ये रहा 19 का थर्ड।
तो ठीक है गाइस, हमारा ये भी आंसर हो गया ठीक। तो आपको ऐसे सॉल्व करनी है लिस्ट ऑफ हेडिंग्स, जो कि बहुत ही ईजी मेथड था, जैसा मैंने आपको बता दिया। ऐसे आपका 100% ट्रू हो कि आपकी सही जाएगी, कोई एक आधा क्वेश्चन होगा उसको छोड़ देना, ऐसे आपकी most of the time true जाएगी। तो बस गाइस आज की इस वीडियो में इतना ही, और हम कंप्लीट सीरीज़ में बताएंगे। अगली वीडियो होगी ट्रू फॉल्स not given के हैक्स पर। और अगर आपको इसमें स्टिल डाउट है आप कमेंट में कर सकते हो, पर एक बार 1 वीक तक जरूर ट्राई करके देखो। अगर आपका नहीं इंप्रूव हो रहा है आप कमेंट करो, मैं आपके लिए कोई न्यू ट्रिक लेकर आऊँगा गाइज। और हाँ गाइज, आपको एक सीक्रेट बता दूँ, जब आपके पास टाइम बहुत कम है तो most of the time first या लास्ट, फर्स्ट और 2 लाइन्स और लास्ट 2 लाइन्स में होता है आंसर, ये भी आपको पता होगा, वहाँ से कीवर्ड मैच करके भी लिख सकते हो। पर हाँ, ये हर बार ट्रिक नहीं अप्लाई होती, जेन्युइन ट्रिक ये है। और ये मैं थोड़ा सा आपको सीक्रेट बता दिया, बस ये आज के लिए बस इतना ही guys. Okay bye bye, see you. और चैनल को Subscribe कर देना, वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, जितने ज़्यादा लाइक होंगे मैं उतनी जल्दी नेक्स्ट सीरीज़ लेकर आऊँगा guys. Okay bye bye, see you.